नाउ स्टूडेंट्स, अब हमने यहाँ पर natural numbers, whole numbers, integers, rational number और बाद में हम लिखेंगे इरेशनल नंबर, इनको हमने काफ़ी डिटेल में यहाँ पर लिख लिया है और हम कोशिश करेंगे कि आपको समझाएं कि नेचुरल नंबर्स क्या होते हैं, होल नंबर्स क्या होते हैं, इंटीजर्स क्या होते हैं, रैशनल नंबर्स क्या होते हैं और इरेशनल नंबर्स क्या होते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम चेक कर लेते हैं कि हमारा माइक ठीक है, कि आवाज़ सही तरह जा रही है। ठीक है, माइक बिल्कुल ठीक है बच्चों। तो देखें, हमने पीछे भी क्या पढ़ा था इन अ प्रीवियस लेक्चर कि नेचुरल नंबर्स को हम कैपिटल एन से डिनोट करते हैं। तो बच्चों देखें, जो नंबर वन से स्टार्ट हो और एंड तक जाए, मतलब उसकी कोई एंडिंग ना हो, मतलब कि वो इन्फिनिटी को अप्रोच करे। तो बच्चों इन्फिनिटी का मतलब क्या होता है कि उसके बारे में हमें नहीं पता, जहाँ तक हमारी पहुँच नहीं है, हमें नहीं पता कि हमें नहीं पता कि इसका एंड कहाँ हो रहा है। ठीक है, हम कोई नंबर अगर हम बात करते हैं तो हमें नहीं पता कि मिलियन, बिलियन, ट्रिलियन के बाद ये नंबर कहाँ तक एंड होंगे, तो उसको बोलते हैं इन्फिनिटी। तो बच्चों एक बात क्या है कि जो हमारे पास नेचुरल नंबर्स हैं उसमें प्रॉपर नंबर होते हैं, जैसे कि पूरे पूरे नंबर जो हमारे पास होते हैं one two three four five six seven, इसमें कोई पॉइंट्स वाले नंबर नहीं होते, कोई रेशो वाले नंबर नहीं होते, कोई अंडर रूट वाले नंबर नहीं होते, इसमें कंप्लीट नंबर होते हैं जो कि वन से स्टार्ट होते हैं। ठीक है, जीरो नहीं होगा, ना ही माइनस वाले नंबर होंगे, इसमें सिर्फ पॉजिटिव नंबर होते हैं और जो वन से स्टार्ट होते हैं। ठीक है, one two three four five six seven eight nine ten and so on to infinity. ठीक है, वो चलते जाते हैं एंड तक। उसी तरह बच्चों जो होल नंबर है उनको हम कैपिटल डब्ल्यू से रिप्रेजेंट करते हैं। तो बच्चों होल नंबर हमारे ज़ीरो से स्टार्ट होते हैं और ये भी इन्फिनिटी को अप्रोच करते हैं। तो बच्चों ये सेम प्रोसेस है जैसे कि नेचुरल नंबर में हमने पढ़ा, सेम जो नेचुरल नंबर है वही होल नंबर है, लेकिन बस होल नंबर में एक एक्स्ट्रा नंबर होता है और वो है ज़ीरो। ठीक है, तो अब बच्चे इतनी बातों को समझ आई। तो बच्चों हम ये कह सकते हैं कि every natural number is a whole number, कि एवरी हर एक नेचुरल नंबर है वो होल नंबर हो सकता है, मतलब वो तो है ही, क्योंकि अगर हम ज़ीरो को छोड़ दें और बच्चों अगर हम वन को यहाँ से कंसीडर करें तो वन से लेके इन्फिनिटी तक तो बच्चों ये होल नंबर भी है और ये नेचुरल नंबर भी है। लेकिन अगर इसको हम उल्टा कर दें कि every whole number is not a natural number, कि एवरी हर एक natural number, I am sorry, हर एक होल नंबर नेचुरल नंबर नहीं हो सकता। तो बच्चों ये पॉइंट आपने अपनी कॉपी में लिख लेना है कि every natural number is a whole number but Every whole number is not a natural number. तो ठीक है बच्चों, ये लाइन आपने अपनी कॉपी में लिख लेनी है, क्योंकि every whole number natural number नहीं हो सकता, क्योंकि एवरी में ज़ीरो भी आ जाता है, ठीक है। तो ज़ीरो तो नेचुरल नंबर होता ही नहीं है, ठीक है। तो ये आपने यहाँ पर लिख लेना है, इसको मैं रब कर देता हूँ, ठीक है। आप इसको वीडियो को पॉज करके आप लिख लो, ठीक है, क्योंकि एस एस तो आप ले नहीं सकते, क्योंकि यहाँ पर जो हमारी वीडियोज़ हैं इसमें एस एस और स्क्रीन रिकॉर्डर वगैरह अलाउड नहीं है, ठीक है बच्चों। तो बच्चों उसके बाद देखो अब हम करते हैं इंटीजर्स। तो बच्चों इंटीजर्स को हम कैपिटल I या फिर कैपिटल जी से रिप्रेजेंट करते हैं। तो बच्चों सबसे पहले इंटीजर्स के लिए हम क्या करते हैं, एक नंबर लाइन बनाते हैं। ये जो लाइन बच्चों हमने बनाई है सिंपल सी ऐसी हम लाइन बना देंगे, इसको हम बोलते हैं नंबर लाइन। इसके ऊपर सेंटर में रखते हैं यहाँ पर ज़ीरो, ज़ीरो के राइट हैंड साइड में जो नंबर हमारे पास होते हैं वो वन से स्टार्ट होते हैं, वन टू थ्री फोर, और बच्चों चलते जाते हैं, ठीक है। और ये अप्रोच करते हैं प्लस इन्फिनिटी को। बच्चों ज़ीरो के लेफ्ट हैंड साइड में जो नंबर होते हैं वो होते हैं negative, minus one, minus two, minus three, minus four, minus five, ठीक है, वैसे ही माइनस सिक्स, और बच्चों ये अप्रोच करते हैं माइनस इन्फिनिटी को, ठीक है। तो बच्चों अब देखें ऐसा हमारे पास ये नंबर लाइन होती है और ऐसे नंबर लाइन हमारे पास बन जाती है। तो बच्चों जो वन से लेके इन्फिनिटी तक, ठीक है, मैं दोबारा बता रहा हूँ आपको, वन से लेके वन से लेके इन्फिनिटी तक जो हमारे इंटीजर्स होते हैं इनको हम बोलते हैं पॉजिटिव इंटीजर्स। क्या बोलते हैं? पॉजिटिव इंटीजर्स, मतलब कि ये पॉजिटिव इंटीजर्स हैं, ये प्लस वाले हैं। और बच्चों माइनस वन से लेके माइनस इन्फिनिटी तक जो हमारे पास जितने भी इंटीजर्स होते हैं इनको हम बोलते हैं नेगेटिव इंटीजर्स, ठीक है। ये हमारे हो गए, चलो मैं यहाँ पर ऐसे लिख देता हूँ, जगह नहीं है, पॉजिटिव इंटीजर्स और नेगेटिव इंटीजर्स। जैसे कि बच्चों मैंने आपको भी पीछे बताया था पिछली वीडियो में कि ज़ीरो के आगे ना तो कोई पॉजिटिव साइन लगता है ना ही नेगेटिव साइन लगता है। तो ज़ीरो ना तो पॉजिटिव इंटीजर्स होता है ना ही नेगेटिव इंटीजर्स होता है, ये सिर्फ अकेला क्या होता है, एक इंटीजर होता है। क्या होता है? एक सिंपल इंटीजर होता है। तो बच्चों zero is only an integer, ठीक है। ज़ीरो ना तो पॉजिटिव होता है ना ही नेगेटिव होता है। तो बच्चों आपने ऐसे इसको लिख लेना है। उसके बाद बच्चों हमारे पास है रैशनल नंबर, ठीक है। तो बच्चों रैशनल नंबर कौन से नंबर होते हैं? तो बच्चों आपको मैं बताता चलूं कि रैशनल नंबर वो नंबर होते हैं जिनको हम p अपॉन क्यू की फॉर्म में रिप्रेजेंट कर सकते हों, मतलब p अपॉन क्यू की फॉर्म में लिख सकते हों। कोई भी नंबर है जिनको आ, मतलब हम p अपॉन क्यू की फॉर्म में लिख पाए वो हमारे क्या होंगे, रैशनल नंबर होंगे। लेकिन बच्चों यहाँ पर कुछ कंडीशन होती है कि q को हम ज़ीरो के इक्वल पुट नहीं कर सकते, मतलब q को हम ज़ीरो पुट नहीं कर सकते। यहाँ पर एक कंडीशन होती है, मैं आपको बताऊंगा कि ये कंडीशन क्यों होती है। बच्चों उसके बाद सेकंड कंडीशन है कि पी क्यू हमेशा इंटीजर्स ही होते हैं। मतलब ये जो पी और क्यू है, ठीक है, तो ये हमारे इंटीजर्स ही होते हैं। तो बच्चों देखो पी और क्यू अगर हम लिखते हैं पी अपॉन क्यू, तो ऊपर वाला जो नंबर बच्चों हमारा होता है इसको बोलते हैं न्यूमिनेटर। क्या बोलते हैं? न्यूमिनेटर, ठीक है, स्पेलिंग आई होप की ठीक होगी। और बच्चों जो नीचे वाला नंबर होता है हमारा, ठीक है, रेशियो की फॉर्म में, इसको बोलते हैं डिनोमिनेटर, डिनोमिनेटर, ठीक है। तो बच्चों ये हमारा होता है ऊपर वाला नंबर न्यूमिनेटर और ये होता है डिनोमिनेटर। तो बच्चों यहाँ पर हमें बोला गया कि P और Q हमेशा इंटीजर्स ही होते हैं, मतलब P और Q हमेशा इंटीजर को ही बिलोंग करेंगे। ये जो साइन है ये बिलोंग का है, ठीक है, ये जो साइन ऐसा होता है, ये छोटा सा E जैसा होता है लेकिन E नहीं होता, इसको बोलते हैं बिलोंग, ठीक है। P और Q, P और Q आई से बिलोंग कर रहे हैं, मतलब कि इंटीजर से बिलोंग कर रहे हैं। मान के चले बच्चे हम इसकी एग्जांपल ले लेते हैं कि हमने दो पॉजिटिव इंटीजर्स ले लिए। मान के चले कि ऊपर ऊपर वाला जो नंबर है वो P, वो भी हमारा पॉजिटिव इंटीजर्स है, और नीचे वाला जो नंबर है Q, ये भी हमारा पॉजिटिव इंटीजर्स है, ठीक है, क्योंकि P अपॉन Q हमने लिखना है ना, तो इक्वल टू P हमने ले लिया वन, Q ले लिया टू, तो बच्चों ये हमारा क्या बन गया, रैशनल नंबर। अगर बच्चों मैं मान के चले कि इसको मैं ऐसे ले लूँ टू अपॉन वन ले लूँ, तो बच्चों टू अपॉन वन हमारा टू के इक्वल होता है, ठीक है। टू अपॉन वन अगर मैं ले लिया, क्योंकि टू को मैं मतलब पी को मैंने टू ले लिया, पॉजिटिव इंटीजर है, क्यू को मैंने वन ले लिया, तो बच्चों two upon two upon one बना, और बच्चों टू अपॉन वन हमारा टू के इक्वल होगा, क्योंकि जब भी डिनोमिनेटर में वन हो तो वो वन को हम नेग्लेक्ट कर सकते हैं, ठीक है, तो वो टू होता है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि जितने भी हमारे पास ये इंटीजर्स हैं जो सिंगल नंबर हैं, ये सारे ही क्या होते हैं, रैशनल नंबर होते हैं, सिंगल नंबर्स कोई भी हो, ठीक है। तो टू अपॉन वन हमारा क्या हो गया, एक रैशनल नंबर हो गया। वैसे उस, उसी तरह बच्चे अगर हम पी को थ्री ले लें और हम क्यू को सेवन ले लें तो बच्चों ये भी हमारा एक रैशनल नंबर है। उसी तरह सेवन अपॉन थ्री ले लें तो ये भी हमारा एक रैशनल नंबर है। अगर बच्चों हम नेगेटिव इंटीजर्स लें, पी को भी हम ले लें नेगेटिव इंटीजर्स और क्यू को भी ले लें नेगेटिव इंटीजर्स, तो बच्चों वो भी हमारे क्या होंगे, रैशनल नंबर होंगे। जैसे कि पी को मैंने ले लिया माइनस वन और क्यू को ले लिया माइनस टू, तो बच्चों हम चाहें तो माइनस माइनस आपस में कैंसिल होकर वन अपॉन टू ही बन जाएंगे, लेकिन आप चाहो तो वन अपॉन टू लिख लो या फिर ना लिखो, आपकी मर्जी है। अगर आप नहीं लिखना चाहते तो वो भी आप माइनस की फॉर्म में ही रह दो, क्योंकि हम इसको माइनस की फॉर्म में रिप्रेजेंट करना चाहते हैं, तो इसलिए माइनस वन और माइनस टू इसे चलेगा पता। पी को आपने माइनस वन लिया मतलब नेगेटिव इंटीजर लिया, और क्यू को आपने नेगेटिव इंटीजर लिया, तो minus one upon minus two ये भी हमारा क्या है बच्चों, ये भी हमारा एक रैशनल नंबर है। उसी तरह बच्चों अगर minus two upon minus one लिया तो बच्चों ये भी हमारा एक रैशनल नंबर है। अब माइनस से माइनस कट जाएगा तो ये ये भी बच्चों हमारा टू बनेगा, ठीक है। और उसी तरह अगर हमने माइनस थ्री और माइनस सेवन लिया या फिर minus seven upon minus three लिया तो बच्चों ये भी हमारा एक रैशनल नंबर बनेगा, ठीक है। और अगर बच्चों हम मान के चलें कि एक नंबर हम एक नंबर हम जैसे मान के चलें कि हमने p को ले लिया नेगेटिव इंटीजर और q को ले लिया पॉजिटिव इंटीजर, तो बच्चों ये भी हमारा क्या है, एक रैशनल नंबर है। उसी तरह p को ले लिया हमने पॉजिटिव इंटीजर, ठीक है, p को ले लिया हमने पॉजिटिव इंटीजर और q को ले लिया नेगेटिव इंटीजर, तो बच्चों ये भी हमारा एक रैशनल नंबर है। उसी तरह इसको हम इसका उल्टा भी कर देंगे, रेसिप्रोकल कर देंगे माइनस टू अपॉन वन, तो ये भी बच्चों हमारा एक रैशनल नंबर है, ठीक है। आप कुछ भी कर सकते हो, ठीक है, दोनों में से किसी भी नंबर को आप नेगेटिव पॉजिटिव ले सकते हो, ठीक है, तो वो वो बच्चों हमारा क्या होगा, रैशनल नंबर होगा। लेकिन बच्चों यहाँ पर जैसे कंडीशन हमें बोली गई है, आप चाहो तो इसको आप वीडियो को रोक के आप इसको नोट कर सकते हो। तो बच्चों ठीक है, तो वीडियो को आप पॉज करके आप इसको नोट कर लो पहले, क्योंकि इसको मैं रब करने जा रहा हूँ। तो बच्चों देखें यहाँ पर आप हमारे पास देखो क्या है कि <clears throat> हमने क्या बोला कि Q को हम ज़ीरो के इक्वल पुट नहीं कर सकते। मतलब मान के चलें कि कोई भी हमारे पास कंडीशन है, मान के चलें P को हमने वन पुट कर दिया, तो अगर हम इसको नीचे Q को ज़ीरो पुट कर देंगे तो बच्चों ये हमारा नॉट डिफाइंड हो जाता है, मतलब कि इन्फिनिटी को अप्रोच करता है, ठीक है। ये किसी के इक्वल नहीं होता, मतलब इसको अप्रोच कर रहा है, मतलब इसके करीब है। अगर अप्रोच कर रहा है बच्चों इन्फिनिटी हमारे पास है तो इसकी वैल्यू हमें नहीं पता कि इसकी वैल्यू है क्या, वन अपॉन जीरो की वैल्यू हमें पता ही नहीं है, हम कहते हैं इन्फिनिटी को अप्रोच कर रहा है। जैसे कि इनकी वैल्यू तो पता है ना हमें, वन अपॉन टू है, ये टू अपॉन वन टू है, तो इनकी वैल्यू तो हमें पता है। लेकिन अगर डिनोमिनेटर में q को हम जीरो पुट कर देते हैं तो वो इन्फिनिटी को अप्रोच करता है। इसी तरह बच्चा हमारे पास जितना भी बड़ा नंबर हो ऊपर, मान के चलें कि हमारे पास यहाँ पर वन लाख हो ऊपर, ठीक है, वन लाख हो, नीचे हमारे पास यहाँ पर जीरो हो, तो बच्चों ये भी हमारा क्या करेगा, इन्फिनिटी को अप्रोच करेगा। बेशक हमारे पास कोई नेगेटिव नंबर हो ऊपर, तो बच्चों ये भी हमारा इन्फिनिटी को अप्रोच करेगा। कुछ भी हो जाए बच्चों हमारा, अगर Q हमारा जीरो के इक्वल है तो वो इन्फिनिटी को अप्रोच करेगा। लेकिन बच्चों ऐसा हो सकता है कि P हमारा जीरो हो सकता है, कि P को हम जीरो पुट कर दें, Q को हम वन पुट कर दें, तो बच्चों ये पॉसिबल है क्योंकि ये हमारा एक रैशनल नंबर है। क्योंकि उन्होंने बोला है Q not equal to zero, उन्होंने ये नहीं बोला कि P not equal to zero, उन्होंने ऐसा नहीं बोला, उन्होंने ऐसा नहीं बोला, ठीक है। तो बच्चों जीरो, अगर P हमारे ऊपर जीरो है और नीचे यहाँ पर वन है तो बच्चों ये जीरो के इक्वल होता है। अगर ऊपर जीरो नीचे जितना बड़ा नंबर है तो वो जीरो है। बच्चों जीरो हमारा एक रैशनल नंबर है क्योंकि जीरो एक इंटीजर है, integer, each and every integer is a rational number, ठीक है। तो बच्चों ये एक बात हमारी हो गई। और अगर मान के चलें कि यहाँ पर हमारे पास यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर वन लाख है तो बच्चों ये भी हमारा ज़ीरो के इक्वल ही होगा। बेशक भी नीचे यहाँ पर नेगेटिव नंबर हो तो ये भी ज़ीरो के इक्वल ही होगा, ठीक है बच्चों। तो आई होप कि आपको रैशनल नंबर भी समझ आया होगा। अब नेक्स्ट हम करते हैं, पहले देख लूँ कि वीडियो की लेंथ कितनी हो गई है। ओके, तो बच्चों अब हम नेक्स्ट करते हैं इरेशनल नंबर कि वो हमारे नंबर कौन से होते हैं। तो इसको बच्चों मैं रब कर लेता हूँ, ठीक है। इरेशनल नंबर इसके साथ ही हम कर देते हैं। मैं यहाँ पर एक पॉइंट लिख लेता हूँ, ठीक है।
तो एक्चुअली जो ये सीक्वेंस जो टॉपिक है बच्चों, इससे पहले आपको ये समझाना ज़रूरी था कि नंबर्स क्या होते हैं, कि आपको वहाँ प्रॉब्लम्स ना आए। इसके बाद मैं आपको फंक्शन समझाऊंगा, डोमेन, रेंज, कोडोमेन आपको समझाऊंगा एक्चुअली होता क्या है, क्योंकि अगर आपकी ये प्रॉब्लम्स दूर हो जाएगी, आपको ये समझ आ जाएगा, फिर आपके लिए सीक्वेंस को समझना आपको ये हो जाएगा कि बहुत ईजी है। मैं कोई यहाँ पर कहावत नहीं कहूँगा, लेकिन जो भी है मतलब काफ़ी ईजी हो जाएगा आपके लिए, ठीक है। कहते हैं ना खाला जी का बाड़ा हो जाएगा, और कहते हैं ना पंजाबी में खाला जी का बाड़ा, कुछ इस टाइप का हो जाएगा। तो इरेशनल नंबर बच्चे देखो हमारे पास क्या होते हैं, इरेशनल नंबर। तो बच्चों इरेशनल नंबर को हम या तो कैपिटल पी या फिर कैपिटल टी से रिप्रेजेंट करते हैं। पहली बात तो बच्चों ये है, ठीक है। ये लाइन थोड़ी लग गई टेढ़ी, इसको मैं सीधी कर लेता हूँ। और बच्चों इरेशनल नंबर देखो हमारे पास क्या होते हैं, मैंने आपको बताया। सबसे पहले इसकी मैं एक डेफिनेशन में बात करता हूँ। जैसे देखें अब रैशनल और इरेशनल नंबर नाम मिलता जुलता है, ठीक है। जैसे कि रैशनल नंबर को हम पी अपॉन क्यू की फॉर्म में रिप्रेजेंट कर सकते हैं, लेकिन इरेशनल नंबर को हम पी अपॉन क्यू की फॉर्म में रिप्रेजेंट नहीं कर सकते। तो बच्चों ये हमारे क्या होते हैं, इरेशनल नंबर। अब बच्चों इरेशनल नंबर अगर हमने पहचान करनी है तो एग्जाम्पल में कुछ यहाँ पर लिख देता हूँ एग्जाम्पल, ठीक है, जैसे कि under root two, under root three, under root five, under root seven और एक्सेट्रा। तो बच्चों ये मैंने कुछ नंबर्स लिखे हैं, आप पाई लिख दो, चलो पाई भी हमारा एक इरेशनल नंबर है। लेकिन बच्चों अब यहाँ पर एक क्वेश्चन अराइज ये हो सकता है कि सर आपने अंडर रूट फोर क्यों नहीं लिखा, अंडर रूट सिक्स क्यों नहीं लिखा। अब आपको अब कई बच्चे कह देंगे कि जो ओड नंबर हैं वो हमारे इरेशनल नंबर है, मतलब ये अंडर रूट के अंदर ओड नंबर होने चाहिए, जैसे थ्री फाइव सेवन। लेकिन एक बार बताऊं, अंडर रूट जो नाइन है ना वो इरेशनल नंबर नहीं है, ठीक है। तो इसको बच्चों इसका रूल होता है, और बच्चों वो रूल क्या है आप उस बात को समझना, उसका रूल क्या है, ठीक है। पहले इसको रूल पे हम बात करते हैं, इसको मैं रब कर देता हूँ, ठीक है। काफ़ी मैं कोशिश करूँगा कि इतनी सी जगह में हमारा आ जाए तो काफ़ी बढ़िया हो जाएगा। देखिए यहाँ पर इससे पहले हमें प्राइम नंबर्स और कॉम्पोसाइट नंबर्स को समझना होगा। प्राइम नंबर्स और कॉम्पोसाइट नंबर्स को हमें समझना होगा इरेशनल नंबर को रिकग्नाइज करने के लिए। तो बच्चों प्राइम नंबर्स वो नंबर्स होते हैं जो कि या तो वन या फिर खुद के टेबल पर आए, या फिर हम दूसरे शब्दों में ये कह सकते हैं जिनका फैक्टर या तो वन हो या फिर वो इटसेल्फ हो, खुद हो। जैसे कि टू, जो टू बच्चों हमारा है वो या तो टू के टेबल पर आता है, टू वन ज़ा टू, या फिर वो वन के टेबल पर आता है, वन टू ज़ा टू, जिनके सिर्फ दो ही फैक्टर हों, आप ये सिंपल लैंग्वेज में कह सकते हो। थ्री हो गया बच्चों हमारा, थ्री या तो वन के टेबल पर आता है या फिर खुद के टेबल पर आता है। फोर, तो बच्चों फोर जो हमारा है वो वन के टेबल पर भी आता है, वन फोर ज़ा फोर, वो टू के टेबल पर भी आता है, टू टू ज़ा फोर, और वो खुद के टेबल पर भी आता है, फोर वन ज़ा फोर। तो बच्चों वो हमारा प्राइम नंबर्स नहीं है, वो क्या है, कॉम्पोसाइट नंबर है।
ठीक है। तो सिंपल शब्दों में आप ये कह सकते हो कि जिन नंबर के ओनली टू फैक्टर हो वो प्राइम नंबर है, जिन नंबर के टू से ज़्यादा फैक्टर हो, more than two factors is called composite numbers, ठीक है। उसके अलावा अगर हम फाइव की बात करें तो बच्चों फाइव भी हमारा वन के टेबल पर आता है और फाइव के टेबल पर आता है। <coughs> वैसे ही बच्चों हमारा जो सिक्स नंबर है वो वन पे, वो टू पे, वो थ्री पे और सिक्स पर आता है, तो बच्चों ये हमारा कॉम्पोसाइट नंबर है। सेवन हमारा वन पे आता है और खुद पर आता है, तो बच्चों ये हमारा कॉम्पोज प्राइम नंबर्स है। बच्चों नाइन की बात करें तो बच्चों नाइन जो हमारा है वो वन पे आता है और वैसे वो थ्री पे आता है, वो नाइन पे आता है, तो बच्चों ये हमारा कॉम्पोसाइट नंबर है। और भी नंबर्स की बच्चों हम बात करें जैसे कि टेन जो हमारा हो गया, टेन बच्चों हमारा वन पे आता है, टू पे आता है, फाइव पे आता है और खुद पर आता है, तो बच्चों ये हमारा कॉम्पोसाइट नंबर हो गया। अगर बच्चों हम इलेवन की बात करें तो बच्चों इलेवन हमारा वन पे और इलेवन पर आता है, तो बच्चों ये हमारा कॉम्पोसाइट नंबर हो गया। तो बच्चों ये बहुत सारे नंबर्स हमारे पास हो सकते हैं जिनके सिर्फ टू फैक्टर्स हों, आप बात ध्यान में रख लें, वो हमारे क्या होंगे, प्राइम नंबर्स। और बच्चों अगर प्राइम नंबर्स के ऊपर आप इसको नोट कर लेना, ठीक है, ये हमारे कॉम्पोसाइट नंबर है, ये हमारे प्राइम नंबर्स है। और भी एग्जांपल्स बन सकती हैं इसके रिगार्डिंग, जैसे कि मान के चलें यहाँ पर मैंने लिख दिया थर्टीन लिख दिया है ना, यहाँ पर मैंने सेवनटीन लिख दिया, क्योंकि फिफ्टीन के नहीं बनेंगे, फिफ्टीन के तो बहुत फैक्टर होते हैं। देखिए फिफ्टीन जो हम बात करें तो वन हो गया, थ्री हो गया, फाइव हो गया, फिफ्टीन खुद हो गया, ठीक है। तो मैं यहाँ डायरेक्टली लिख देता हूँ, नाइनटीन हो गया, ट्वेंटी वन भी नहीं होगा, ट्वेंटी थ्री हो गया और ट्वेंटी नाइन हो गया, ठीक है, थर्टी वन हो गया। तो बच्चों ये हमारे सारे क्या है, प्राइम नंबर्स हैं, ओके। और दूसरी मैंने जो इसकी डेफिनेशन क्या बताई थी कि जिन नंबर्स को हम पी अपॉन क्यू की फॉर्म में रिप्रेजेंट ना कर सकते हो, ठीक है, ये भी आपको मैं बताऊंगा, लेकिन आप सिंपल ये समझ लें कि under root two, under root three, अगर हम प्राइम नंबर्स के ऊपर अंडर रूट अप्लाई कर दें तो बच्चों ये हमारे क्या बन जाएंगे, इरेशनल नंबर। सिंपल सी बात है, प्राइम नंबर्स के ऊपर अगर हम अंडर रूट अप्लाई कर दें तो हमारे क्या हो जाएंगे, इरेशनल नंबर, सिंपल सी बात है, ठीक है। तो ये देखो, ये तो हमारा फंडा क्लियर हो गया कि what is a irrational number on the basis of the prime number, कि अगर हम प्राइम नंबर के बेस पर देखें तो इरेशनल नंबर कौन से होते हैं। लेकिन बच्चों यहाँ पर मैंने एक बात आपको कही, इसको आप नोट कर लें कि यहाँ पर जो पाई हमारा होता है, पाई आपने सुना होगा, एक सिंबल होता है, काफ़ी दफ़े काफ़ी बार आपको ये MATHEMATICS में आपने देखा होगा, इसकी वैल्यू हम पाई की वैल्यू या तो पुट करते हैं ट्वेंटी टू अपॉन सेवन या फिर हम कहते हैं अप्रोक्सीमेटली थ्री पॉइंट वन फोर, ठीक है, आप ये कह लो, ठीक है। लेकिन बच्चों अगर आप ट्वेंटी टू अपॉन सेवन को रियल में डिवाइड करो ना, रियल में डिवाइड करो ट्वेंटी टू अपॉन टू, अपना ट्वेंटी टू को अपने अंदर रखना है एज अ डिविडेंड, सेवन को बाहर रखना है डिवाइजर, और यहाँ पर जो हमारा आएगा थ्री पॉइंट वन फोर, तो बच्चों ये रुकेगा नहीं, हम तो ये अप्रोक्सीमेट वैल्यू यहाँ पर लिख लेते हैं, ठीक है, पॉइंट के बाद टू डिजिट, ठीक है, अप्रोक्सीमेट, ये चलता जाता है बच्चों, इसका कभी एंड नहीं होता। डिवाइड करेंगे इसका कभी एंड he नहीं होगा, इसका कभी एंड he नहीं होगा, आपने इस बात को ध्यान रखना है, चलता जाएगा बच्चों ये।
तो इस टाइप के नंबर बच्चों इनको हम पी अपॉन क्यू की फॉर्म में रिप्रेजेंट नहीं कर सकते। मान के चले कि हमारे पास टेन अपॉन, दे, देखें यहाँ पर हमारे पास टेन अपॉन फाइव है, तो बच्चों टेन को हम रखेंगे अंदर, फाइव को रखेंगे बाहर, फाइव टू ज़ा टेन बन जाएगा। तो बच्चों देखें ये हमारा यहाँ पर ही क्या हो गया, रुक गया, मतलब इसका जो ये क्वोशेंट है इसको भागफल बोलते हैं हिंदी पंजाबी में, तो ये यहाँ रुक गया, इसके आगे बढ़ेगा नहीं क्योंकि यहाँ पर रिमाइंडर जीरो आ गया। तो ये हमारा बच्चों क्या है, एक रैशनल नंबर है, मतलब कि पी अपॉन क्यू की फॉर्म में हम रिप्रेजेंट कर सकते हैं। लेकिन बच्चों अगर हम बात करें पाई की ट्वेंटी टू अपॉन सेवन, ये भी पी अपॉन क्यू की फॉर्म में हमें दिख रहा है, लेकिन इसको हम पी, पी अपॉन क्यू की फॉर्म में लिख तो लिया हमने, लेकिन इन अ रियलिस्टिक फॉर्म इसको हम पी अपॉन क्यू की फॉर्म में रिप्रेजेंट नहीं कर सकते, क्योंकि अगर इसके रिजल्ट को हम पी अपॉन क्यू की फॉर्म में रिप्रेजेंट करना चाहें तो नहीं होगा। क्योंकि देखिए ना कि अगर आ, मतलब आप सिंपल ये बात कह लें कि हमारे पास वन अपॉन टू है, तो ये भी हमारा एक मतलब आप कह लें कि जो नंबर होता है, कौन सा मैं क्या बोल रहा था, ये भी हमारा एक रैशनल नंबर है। क्यों? क्योंकि वन को अंदर रखूंगा, टू को बाहर रखूंगा, यहाँ जीरो लगाऊंगा, यहाँ पॉइंट लूंगा, ठीक है, जीरो पॉइंट बन जाएगा, टू फाइव ज़ा टेन। तो बच्चों देखें यहाँ पर हमारे पास रिमाइंडर जीरो आ गया। जितने भी हमारे रैशनल नंबर होंगे उनका जो रिमाइंडर हम डिवाइड करेंगे तो रिमाइंडर जीरो आ ही जाएगा हमेशा ही, ठीक है। तो इस केस को बोलते हैं टर्मिनेटिंग। ये जो हमारे पास भागफल आया ये क्या है, टर्मिनेटिंग, मतलब इसका एंड हो गया, इसका एंड हो गया। और जिनका एंड नहीं होता, जो पॉइंट के बाद चलते जाते हैं उनको क्या बोलते हैं, नॉन टर्मिनेटिंग। या फिर कई बार ऐसे होते हैं कि पॉइंट के बाद चलते जा रहे हैं, जैसे कि one four five, one four five, one four five, ठीक है, ये तीन जो डिजिट्स हमारे बार बार रिपीट हो रहे हैं, या फिर three point one four, one four, one four, one four, may be कुछ ऐसे केसेस में हो सकता है, ठीक है, कुछ मतलब दो डिजिट आपस में बार बार रिपीट हो रहे हैं, या फिर three point one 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 one, तो वन यहाँ पर बच्चों बार बार रिपीट हो रहा है। तो इस केसेस में हम क्या बोलते हैं, नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग। तो इसको हम ऐसे लिख देते हैं, जैसे कि ये वाला जो केस है इसको लिख देंगे थ्री पॉइंट वन फोर फाइव, ऊपर एक लाइन लगा देंगे, इसको बोलते हैं बार। इसका मतलब क्या होता है कि वन फोर फाइव बार बार रिपीट हो रहा है, ये नॉन टर्मिनेटिंग है लेकिन ये रिपीटिंग है, ठीक है, इसको क्या बोलते हैं, नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग, ठीक है, नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग। वैसे बच्चों अगर इसको लिखना चाहे तो थ्री पॉइंट वन के ऊपर बार लगा देगा। अगर बच्चों इसको हम इसको, इसको लिखना चाहें तो I hope कि यहाँ दिख रहा होगा, आ रहा होगा बोर्ड में, three point one four, one four बार रिपीट हो रहा है तो यहाँ पर बार लगा देंगे, ठीक है। तो बच्चों ये हमारा पूरा फंडा था, ठीक है। I hope कि आपको ये समझ आया होगा what is a irrational number. और नेक्स्ट लेक्चर में हम करेंगे what is a functions as well as domain, codomain, range. तो उसे पहले आप इतना नोट कर लें। Thank you so much.